हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे DUM vs DHA के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज, तो इसलिए स्किप नहीं करना। और इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की टीम प्लस बाई की पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं और आपको वेदर की न्यूज़ बताने वाला हूं कि रेन होगी या नहीं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है और आप Fantasy Doctor के टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाओगे। तो एक चीज़ आपको ध्यान रख के चलनी है कि अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो तो आपको लिंक का ही यूज़ करना है जो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में दिया है या फिर डिस्क्रिप्शन में दिया है, ताकि आप सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे Fantasy Doctor के, क्योंकि फेक चैनल्स अवेलेबल है टेलीग्राम पे Fantasy Doctor के नाम से। तो लिंक का ही यूज़ करना जो कमेंट सेक्शन में दिया है। तो करते हैं स्टार्टअप वीडियो को। देखो कल जो मैंने मैच कवर किया था, मैं ज़्यादा कल मैचेस कवर नहीं कर पाया था क्योंकि मुझे कुछ अर्जेंट काम था। जो मैंने मैच किया कवर किया था और जो मैंने आपको टीम दी थी small league plus grand league की, दोनों ही परफेक्ट रही। तो ग्रैंड लीग की आप देख सकते हो हमारी ऑलमोस्ट तीन लाख के देख सकते हो कि हज़ार से नीचे रैंक आई थी और मान सकते हो हमारी सारे प्लेयर्स ड्रीम टीम के पार्ट थे, सिर्फ एक आधे प्लेयर की वजह से और एक वाइस कैप्टन हमारा थोड़ा चेंज होता तो डेफिनेटली हम ग्रैंड लीग विन कर सकते थे। बट फिर भी इसी टीम से लोगों ने मिनी GL जरूर विन की होगी, मिनी ग्रैंड लीग। तो ध्यान रख के चलना, I think आपको अच्छा प्रॉफिट होगा जो लास्ट मैच मैंने कल कवर किया था। तो वही होती है वीडियो की इंपॉर्टेंस, जो इतनी ध्यान से वीडियो देखता है उसका प्रॉफिट होने का चांस उतना ही बढ़ जाता है। बाकी बाई की पिक्स इस मैच में मेरे अकॉर्डिंग ये रहेगी। अब जिनको बाई की पिक्स नहीं पता कि क्या होती है, वो ऊपर यहाँ पे आपको वाइट वाइट दिखाई दे रहा होगा। जैसे इस वाइट वाइट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे नीचे आपको एक वीडियो खोल के दिख जाएगी, तो उस वीडियो को खोल के पूरी देख लेना, then आपको पूरा समझ आ जाएगा कि बाई की पिक्स होती क्या है। ठीक है, तो बाकी फिलहाल इसको मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा इस पार्ट को जो बाय में इन्वेस्ट करते हैं। बाकी करते हैं स्टार्ट अप वीडियो। तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं दोनों टीम की एनालिसिस। तो पहले DUM की टीम के बारे में आते हैं। अब देखो DUM की टीम में इस मैच में इन्वेस्टमेंट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि रेन होगी या नहीं, क्योंकि रेन होने की वजह से क्या होता है, आप इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर देते हो, जिसके कारण से बहुत छोटा मैच होता है और पाँच पाँच ओवर का मैच होता है, जिसके कारण मैच रिस्की हो जाता है। किसी प्लेयर को ऊपर नीचे भेजते हो उस मैच में कोई फिक्स नहीं होता है किसको क्या देना है, बैटिंग देनी है, बॉलिंग देनी है, कुछ फिक्स नहीं होता, रिस्की रहता है। बट आज वाले मैच में है वो रेन नहीं होने वाली। कल वाले मैच मैंने आपको मना करा था कि रेन होगी तो इसलिए मत खेलना ज़्यादा, बट आज वाले मैच में यहाँ पे नो रेन और यहाँ पे थोड़ी बहुत बारिश हो सकती है एक, एक बजे के आसपास, बट ये बजे मैच होगा नौ बजे के आसपास स्टार्ट और चार घंटे से पहले एक आपको पता है टी ट्वेंटी मैच खत्म हो जाता है, तो आप मान के चलो पूरा मैच आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, बाकी यहाँ पे बात करें अभी तक इन्होंने कितने मैच खेले हैं इस साल इस सीज़न में, पाँच मैच खेल लिए हैं और पाँच में से दो जीते और तीन हारे हैं यहाँ पे DUM की टीम। लास्ट सीजन दस में से पाँच जीते थे, पाँच हारे थे और फाइनल में पहुंची थी ये टीम, फाइनल में हारी थी।
ठीक है, बाकी अगर बात करें तो विकेट लॉस्ट और विकेट टेकन ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिनको ध्यान देने की ज़रूरत है। अब विकेट लॉस्ट का मतलब यह है कि टीम ने अभी तक पाँच मैच खेले हैं और यहाँ पे कितने विकेट्स खोए आप गिन सकते हो, तीन, सात, दस, उन्नीस, बाईस और सत्ताईस। सत्ताईस विकेट्स आज तक अभी तक खोए हैं लास्ट पाँच मैच में टीम ने, और सामने वाली टीम के तैंतीस विकेट्स लिए हैं। तो कहीं ना कहीं पता चलता है कि टीम की बैटिंग भी डिसेंट है और बॉलिंग में टीम ने विकेट भी ठीक ठाक निकाले, तो अपनी टीम की बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों ही मतलब बोल सकते हो कि डिसेंट नज़र आई है इनकी, इसलिए अच्छा परफॉर्म उतना नहीं कर पा रही बट स्टिल ठीक ठाक ही परफॉर्म कर रही है। लास्ट सीजन फाइनल हारी थी तो अच्छी टीम है। बाकी आर रोशन सर जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा, बैटिंग बैटिंग ऑर्डर का आपको मैंने दिया हुआ है। आर रोशन सरन के बारे में बात करें तो लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस ये अट्ठाईस, छत्तीस, सोलह और तीन, तो टीम में आप पिक कर सकते हो। ओपन करने आ रहा है, लास्ट दो तीन मैच अच्छी बैटिंग भी कर रहा है। भानु आनंद जो विकेट कीपर है काफ़ी कंसिस्टेंट रहा है और विकेट मतलब विकेट नहीं <clears throat> wicket keeping कर रहा है और साथ ही बैटिंग में काफ़ी अच्छी बैटिंग भी करी और एक मैच में आप देख सकते हो एट्टी वन रन मारे थे लास्ट टू लास्ट मैच में, और सबसे पहले वाले मैच में चौवालीस देन इकतीस, तो अच्छा प्लेयर है। साथ ही विकेट कीपिंग कर रहा है तो कैचिंग स्टंपिंग के भी पॉइंट देगा, तो ध्यान रख के चलना है। भानु आनंद आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है वाइस कैप्टनसी वगैरह के लिए, तो टीम में पिक कर सकते हो। बाकी मोहित कुमार के बारे में बात करें तो बारह मैचेस में दो सौ इक्यावन रन मारे अभी सीज़न में, आ, बाकी मतलब लास्ट सीज़न में। बाकी अभी तक इस सीज़न में क्या रहा है, छः रन मारे, दो ओवर एक विकेट, तेईस मारे इस ओवर मैच में बॉलिंग नहीं डाली, सत्तावन मारे एक ओवर जीरो विकेट, तैंतीस मारे तीन ओवर जीरो विकेट और तिरपन मारे यहाँ इस मैच में बॉलिंग नहीं डाली। तो ध्यान देने वाली बात यह है कि अभी तक फिलहाल एक ही विकेट विकेट निकाल पाया और इंपॉर्टेंट नहीं है बॉलिंग से इतना, क्योंकि बॉलिंग में कभी बॉलिंग कर सकता है और कभी नहीं कर सकता है, पर बैटिंग से काफ़ी अच्छी बैटिंग करी है, दो हाफ सेंचुरीज लगा चुका है, तो टीम में पिक कर सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छी पिक बन सकता है। बाकी आयुष कुमार के बारे में बात करें, आठ मैच में एक सौ बावन रन लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस है और अभी तक स्टार्टिंग के चार मैच में एवरेज ही रहा था, बट लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी मारी, तो ग्रैंड लीग में आपको रिकमेंड कर सकता हूँ मैं। बाकी अमित गुप्ता को इतनी इंपॉर्टेंस मैं दूंगा नहीं, चौंतीस और चार ये कुछ लास्ट दो मैच की परफॉर्मेंस है। विवेकानंद तिवारी जो लास्ट ईयर का सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर था, ग्यारह मैच में बीस विकेट के साथ और पचानवे रन बैटिंग से भी स्कोर किया था। ठीक है, तो इसलिए टीम में आप इसको भी वाइस कैप्टनसी वगैरह के लिए प्रेफर कर सकते हो। और अभी तक इसने क्या परफॉर्मेंस करी है, जीरो रन चार ओवर एक विकेट, चार ओवर एक विकेट, आठ रन चार ओवर एक विकेट, पाँच रन चार ओवर तीन विकेट, चार ओवर तीन विकेट। तो अभी तक ये आठ नौ विकेट्स निकाल चुका है विवेकानंद तिवारी पाँच मैच में। <coughs> लास्ट ईयर का सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर था, तो वाइस कैप्टनसी देना चाहो तो दे सकते हो। बाकी अनुराग संजय ने लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस ये है, इंपॉर्टेंट नहीं बोलूँगा इतना रहेगा। बाकी यहाँ पे संजय सोनू सिंह के बारे में बात करें तो ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस है। इस ईयर भी अच्छी बॉलिंग करी है, चार मैच चार ओवर एक विकेट, चार ओवर तीन विकेट, चार ओवर तीन विकेट, अट्ठाईस not out मारे, तीन ओवर जीरो विकेट, चार ओवर एक विकेट। तो टीम में आप पिक करना, कैप्टन भी साथ में अच्छी परफॉर्मेंस भी कर रहा है बॉलिंग से। बाकी रोनित सिंह की परफॉर्मेंस ये है, बाकी निशिकांत कुमार की परफॉर्मेंस ये है। और सबसे खास बात है लास्ट मैच निशिकांत कुमार नहीं खेला था, अगर खेलता है तो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में लेना की सबसे बड़ी बात है कि भले लास्ट मैच ईयर इतने विकेट्स नहीं निकाले, सात मैच में सिर्फ तीन ही विकेट निकाल पाया, बट इस ईयर इसने काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी है, हर मैच में विकेट निकाली, अभी तक चार मैच में छः विकेट के आसपास निकाल चुका। और सबसे बड़ी बात यह है कि डेथ ओवर से बॉलिंग कर रहा है पंद्रह से बीस ओवर के बीच में। सौरभ शेखर को लास्ट मैच में पहली बार मौका मिला, चार ओवर डाले, दो विकेट लेके बैटिंग सेक्शन में दिया हुआ है। लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस ये है। अजय सोनू टी का कुछ खास ईयर रहा नहीं तो इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। और जो डेथ ओवर्स में इनके लिए बॉलिंग कर रहा है पंद्रह से बीस ओवर के बीच में यहाँ पे we Anand and Nishikant Kumar, then यहाँ पे एस सिंह बॉलिंग करते नजर आ सकते हैं। अगर निशिकांत कुमार नहीं खेलेगा तो सौरभ शेखर बॉलिंग कर सकता है डेथ ओवर्स में निशिकांत कुमार की जगह। बाकी अर्नव सिन्हा जो लास्ट ईयर का मैं बोल सकता हूँ कि इनकी टीम से शायद हाईएस्ट रन गेटर था बारह मैच में टू एट फिफ्टी नाइन रन के साथ। उसने चार मैच खेले अभी तक, चारों ही मैच में स्टार्ट तो मिला बट बड़े इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाया और टीम ने लास्ट मैच में बाहर ही बिठाया। अगर प्लेइंग इलेवन में देखता है टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो, अच्छा प्लेयर है। बाकी यहाँ पे बात करें जुनैद अशरफ को स्टार्टिंग के तीन मैच में मौका मिला, अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग पिक। बाकी इन दोनों की स्टैट्स इतने प्रॉपर अवेलेबल नहीं है, ठीक है, तो ध्यान रख के चलेंगे टीम हर प्लेयर के बारे में मैंने आपको प्रॉपर बता दिया है। अब डीएचए की टीम के बारे में बात करें तो यहाँ पे लास्ट ईयर की परफॉर्मेंस है, लास्ट दस में से सात मैच जीतते थे, तीन मैच हारे थे लास्ट ईयर, और अभी तक सीज़न बेकार चल रहा है ये वाला, चार मैच हारे और एक मैच जीते हैं पाँच में से। और ये लास्ट मैच की पांच मैच की परफॉर्मेंस रही है, जिसमें लास्ट वाला मैच जो कल का था वो बारिश की वजह से छोटा हुआ था, पाँच पाँच ओवर का, जो कि रिस्की मैच था। विकेट तेईस हरा खोए हैं अभी तक और सामने वाली टीम के भी तेईस है। तो ऐसा लगता है कि दोनों बैटिंग प्लस बॉलिंग टीम की दोनों ही मतलब बोल सकते हो कि ऐसी है कि ज़्यादा विकेट्स भी नहीं लिए और ज़्यादा विकेट्स भी नहीं खोए। ऑन एन एवरेज देखा तो चार से पाँच विकेट पर मैच अपनी टीम के खोते हैं और लेते हैं, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ अपनी टीम में आप रिकमेंड मतलब इनके बैटिंग प्लस बॉलिंग में से किसी को भी पिक कर सकते हो। बाकी जो प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर रहेगी ये है नाजिम सिद्दीकी, जो लास्ट ईयर का स्टार प्लेयर रहा था ग्यारह मैच में to eighty eighty two run के साथ, अभी तक उसका सीज़न अच्छा नहीं रहा है तो बिल्कुल फ्लॉप रहा है, तो इसलिए मैं स्मॉल लीग में शायद इसको इतना रिकमेंड ना करूँ, बट ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। एक तो कैप्टन है और दूसरा लास्ट सीजन इसका अच्छा रहा था, तो होप करते हैं फॉर्म में आएगा तो एक अच्छी इनिंग खेलेगा। आर्यन हुड्डा के बारे में बात करें तो एक मैच में अच्छी इनिंग खेली है, कल वाले मैच में छोटा हुआ था, इसको ओपनिंग करने का मौका नहीं मिला, तो इसलिए इस मैच में रिस्की मान के चलता हूँ, शायद फिर टीम से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शायद टीम इसे ओपन ना करवाए तो रिस्की रहेगा। बाकी यहाँ पे सत्या सेतु के साथ जा रहा हूँ, अच्छी परफॉर्मेंस रही है, हाफ सेंचुरी लगा चुका है यहाँ पे। Sahil Raj batting plus bowling दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है, इसके स्टैट्स ये अवेलेबल है। बाकी अरिबन चटर्जी इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। कौशल सिंह के बारे में बात करें तो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रहा है। लास्ट मैच में बैटिंग करी, बॉलिंग नहीं है क्योंकि पाँच ओवर का मैच था, बहुत ही कम बॉलर्स ने बॉलिंग डाली थी। बाकी अभी तक ये एक हाफ सेंचुरी लगा चुका है, एक अड़तालीस रन मार चुका है, एक मैच में तीन विकेट निकाल चुका है, तो टीम में लेने वाला प्लेयर है। बाकी युवराज कुमार की परफॉर्मेंस देखोगे तो ऐसा प्लेयर आपको टीम में ले भी सकते हो, ड्रॉप भी कर सकते हो। लास्ट ईयर के स्टैट्स बॉलिंग में अच्छे हैं, बाकी बैटिंग से उतना कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे बात करें तो बॉलिंग भी देखोगे तो कुछ डिसेंट ही रही है, ज़्यादा अच्छी नहीं रही है, दो ही विकेट्स निकाल पाए अभी तक। विकास कुमार ने छः मैच में आठ विकेट लिया था लास्ट ईयर, इस ईयर दो तीन चार पाँच पाँच विकेट्स निकाल चुका है। बाकी यहाँ पे बात करें मोहम्मद आसिफ मंसूरी लास्ट मैच नहीं खेला था, बाकी तीन चार विकेट से अभी तक निकाल चुका है इस ईयर। अभिषेक यादव खेलता टीम में जरूर लेना है, दस मैच में चार चौदह विकेट लास्ट ईयर निकाले थे और इस ईयर भी अभी तक ये तीन विकेट्स निकाल चुका है। बाकी डेथ ओवर्स में यहाँ पे वी कुमार, वाई कुमार और यहाँ पे एस राज बॉलिंग कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने last Jai Prakash Yadav grand league pick. तो ये कुछ प्लेयरों के स्टैट्स इनकी टीम से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर बनते हैं मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे सत्या सेतु है, साहिल राज है, कौशल सिंह है, युवराज कुमार को फिफ्टी फिफ्टी मान के चलो, विकास कुमार ले सकते हो और अभिषेक यादव। तो ये कुछ इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं। ये स्टैट्स आप पढ़ लोगे तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा किस प्लेयर की स्टैट्स क्या लिखे हुए मैंने। तो फिलहाल जो मैंने टीम क्रिएट की मेरे अकॉर्डिंग टीम ये बन सकती है, आधे चेंज कर सकते हो, एन सिद्दीकी की जगह वाई कुमार को ले सकते हो <clears throat> या तो आप अगर यहाँ पे खेलता है यहाँ पे एन कुमार तो मैं एन कुमार के साथ जाऊँगा, ठीक है। तो अगर ये ध्यान रखने वाली चीज़ है कि अगर यहाँ पे एन कुमार खेलेगा तो मैं यहाँ पे एन सिद्दीकी की जगह एन कुमार के साथ जा सकता हूँ कि डेथ ओवर से बॉलिंग करता है, विकेट्स निकालने के हाई चांसेस रहेंगे। बाकी फिलहाल जो मैंने टीम क्रिएट की मेरे अकॉर्डिंग टीम ये रहेगी। विकेट कीपिंग मैंने भानु आनंद लिया, एन सिद्दीकी को लिया है। बाकी मैंने यहाँ पे लिया है एस शेखर को, यहाँ पे मैंने लिया दूसरा प्लेयर यहाँ पे सेतु को और यहाँ पे रोशन सरन को। अगर यहाँ पे सिन्हा खेलता है तो आप ऐसा भी कर सकते हो, यहाँ पे एन सिद्दीकी की जगह आप सिन्हा के साथ भी जा सकते हो, तो एक चेंज आप ये भी कर सकते हो। बाकी फिलहाल बैटिंग सेक्शन में मुझे आर सिंह के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग पिक रहेगा क्योंकि बॉलिंग करेगा, बैटिंग सेक्शन में भले ही दिया पर बॉलिंग विकेट ले ले सकता है। एक मैच में अच्छी बॉलिंग इसने करी थी। बाकी फिलहाल जो मैंने टीम ली है हुड्डा का बैटिंग ऑर्डर कुछ फिक्स नहीं है, लास्ट मैच में टीम ने इसके ऊपर प्रमोट नहीं किया था, इसलिए मैं सोचता हूँ कि रिस्क ही रहेगा स्मॉल लीग के लिए। गुप्ता को मैं इतनी इंपॉर्टेंस ही नहीं दूंगा, तो फिलहाल जो तीन प्लेयर मेरी टीम बैटिंग सेक्शन में रहेंगे वो ये रहेंगे। बाकी मैंने एम कुमार, के सिंह और यहाँ पे एस राज को लिया। आप चाहो तो नैन सिद्दीकी की जगह एक प्लेयर को पिक कर सकते हो, वो है यहाँ पे वाई कुमार को, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो आते हैं यहाँ पे वी आनंद के साथ जाऊँगा, एस कुमार सिंह के साथ जाऊँगा, देन वी कुमार के साथ जा रहा हूँ। और अगर यहाँ पे खेलता है आ, निशिकांत कुमार तो मैं यहाँ पे सिद्दीकी की जगह निशिकांत कुमार को लूँगा, ये चेंज मैं कर सकता हूँ। बाकी कैप्टनसी मैं दूंगा यहाँ पे इसको वाइस कैप्टनसी भानु आनंद को देके जा रहा हूँ। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी या तो आप रिवर्स भी कर सकते हो क्योंकि भानु आनंद अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है। और तीसरी परफॉर्मेंस, अगर तीसरा जो ध्यान देने वाला प्लेयर है वो रहेगा यहाँ आपके लिए विवेक आनंद तिवारी, जो कि बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है। तो तीन प्लेयरों पे मैं फोकस रखूँगा कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए स्पेशल, एक दो तीन, ठीक है। तो बाकी अगर यहाँ पे धाकी टीम से किसी और को करना है तो वो है यहाँ पे के सिंह। तो फिलहाल मेरी स्मॉल लीग की टीम ये रहेगी। ग्रैंड लीग की टीम वन मेरी ये रहने वाली है।
ग्रैंड लीग की टीम टू मेरी ये रहने वाली है। बाकी आपको जो फाइनल टीम होगी small league plus grand league की फाइनल अपडेटेड टीम वो टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो चीज़ को ध्यान रख के चलना। आ, वो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर दूंगा, small league plus grand league दोनों की टीम आफ्टर टॉस। तो यहाँ पे ध्यान रख के चलना, आपको टेलीग्राम जो चैनल है कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे लिंक जो दिया कमेंट में उसी का यूज़ करोगे तभी सही चैनल के साथ जुड़ पाओगे। अब आते हैं बाई की पिक के ऊपर। फिलहाल जो बाई की पिक्स मेरे अकॉर्डिंग इस मैच में बन सकती है वो दो प्लेयर आ सकते हैं। यहाँ पे आप वी आनंद को ट्राई कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग में चार ओवर पूरे करने वाला, लास्ट ईयर का सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर था और एटलीस्ट हर मैच में एक या दो विकेट निकाल के जा रहा है। और साथ ही साथ अगर मान के चलो बैटिंग आती है पाँच दस रन मार जाए और एक आधा कैच कर जाए तो हमें ठीक ठाक प्रॉफिट निकाल के दे सकता है। तो बाकी मीडियम पिक रहेगी यहाँ पे वी आनंद, दूसरा रहेगा यहाँ पे एम कुमार। एम कुमार के बारे में बात करें तो एम कुमार के बारे में मैं बोल सकता हूँ कि बॉलिंग तो नहीं कर रहा और बैटिंग से भी आ, दो हाफ सेंचुरी लगा चुका है, तो इसलिए कहीं ना कहीं इन दोनों के साथ आप बाय करना चाहे तो कर सकते हो। और मीडियम बाय करके चलना, ज़्यादा मत करना, ठीक है। तो मीडियम मेरी बाय रहेंगी यहाँ पे वी आनंद और यहाँ पे एम कुमार। बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वीडियो के नीचे लिंक दिया कमेंट सेक्शन में, उसका वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछो मैं रिप्लाई करूँगा जब भी रीड करूँगा। और टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको ज्वाइन कर लेना, आप Fantasy Doctor के टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाओगे। तो टेलीग्राम चैनल का ही ज्वाइन लिंक का यूज़ करना, वीडियो के नीचे कमेंट में ही तो मिलते फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।